आप सब का हमारे चैनल पर स्वागत है और हम आपको यह बताएंगे कि जब रिष्टा तूटता है तो महिलाओं पर क्या असर पड़ता है मतलब महिलाओं पर क्या असर डालता है यह तूटा हुआ रिष्टा देखे जब कोई लड़की किसी से प्यार करती है तो उस रिष्टे में खुशियां भरने के लिए हर मुश्किलों को पार कर लेती है ऐसा अपने पार्टन के लिए अपने प्यार और विश्वास को साबित करने के लिए भी करती है जब किसी पुरुष की वज़े से रिलेशन्शिप खत्म होता है तो कई बर महिलाओं को तकलीफ होती है रिलेशन्शिप में सब कुछ ठीक ना होने से पार्टनर धीरे धीरे रिष्टे में घुटन मेंसूस करने लगता और ये घुटन रिष्टे को ब्रेक अप क्यों लेके जाती है एक महिला रिलेशन्शिप में पुर्षों के तुलना में अधिक युगदान देती है वे प्यार भरोसा और हर तरह का बड़ीदान देती है ब्रेक अप करना महिलाओं के लिए पुर्षों के तुलना में बहुत ज़ादा कठीन होता है ब्रेक अप के कारण कई महिलाएं डिप्रेशन में चली जाती है लेकिन इसके अलावा भी महिलाओं पर बहुत अलग तरह से बेक अप का परवाव पड़ता है बहुत अलग अलग तरह से तो ऐसे कुछ सवाल होते हैं जिनका जवाब अधूरा रह जाता है तो इनहीं में से एक सवाल ये भी है कि रिलेशन्शिप का खत्म होना महिलाओं को किस तरह से परभावित करता है चलिए सबसे पहले सबसे पहले तो दिमाग पर जो चीज हावी होती है वो होता है डिप्रेशन Relationship सोचने समझने की सक्ती को खतम कर देता है महिलाएं एक दिन में relationship से जुड़ी बातों को नहीं भूल पाती है और पुरानी चीज़ को याद करके depression में चली जाती है यह महिलाओं में जादा होता है Relationship के खतम होने का दुख दिमाग में लंबे समय तक रहता है हर महिला इस परिसी से गुजरती है टूटे हुए सपनों और भावनाओं का दर्द दिमाग पर हावी होने लगता है महिलाओं के अच्छे बहुत emotional होती है और यह समाने भी है क्योंकि महिलाओं को बनाय भी इसी तरह से बगवान में वो हर काम को अपने दिल के गहराई से करती है और प्यार में भी ऐसा ही होता है अगर वो किसी सच्छे दिल से किसी को प्यार कर ले तो दर्द सैने के लिए भी तैयार रहती है ब्रेक अप के बाद दिमाग में हांकरोश, क्रोध, निराशा, इर्श्या, उदासी, अकेले होने का भै सब एक साथ कहीं ने कहीं से दिमाग में ये सारी बात आने लगती है ये वो समय होता है जो मेलाओं का अपने विचारों, कामों और भावनाओं पर कोई नियंदर नहीं होता है उन्हें अपने लेशन्शिप का हर एक पल और लम्हा याद आने लगता है और डिप्रेशन तबाव भी भ्यंक कर रूप ले लेता है चब उनका एक्स पार्टनर अपने जिन्दगी में खुश रहता है जबकि उन्हें इस रिष्टे के टूटने से दुख होता है तो इससे मेलाओं और भी जादा सम्मेदन शील हो जाती है जैसे जैसे समय बीटता शाता है उन्हें अपने पार्टनर की और ज़ादा याद सताने लगती है और इसी वज़े से वो डिप्रेशन में चली जाती है उनकी सोचने समझने के शक्ति होती हो खत्म हो जाती है महिलाएं ब्रेक अप से बुरी तरह से प्रभावित होती है और तनाव में चली जाती है ब्रेक अप के कारण महिलाओं के सोचने समझने और विचार विमर्स करने के जो शक्ति होती है वो कम हो जाती है महिलाओं के लिए ब्रेक अप का एहस्सा काफी दुखत होता है तो इस परिस्तिति में महिलाओं को असल में ब्रेक अप का एसास होता है उन्हें बहुत दर्द होता है और इस दर्द को सहते सहते हो सुस्त और उदास रहने लगती है उन्हें बात बात पर घुसाने लगता है और उनके पास अपने लिए कुछ नहीं बचता है ये उनके लिए और भी ज़्यादा दुगदाई होता है क्योंकि उन्हें अपने दिल का दर्द चेहरे के मुस्कान से शिपाना होता है तो होता क्या है फिर उनकी यादत हो जाती है सोच में डूबे रहने की और फिर ना तो डाइट से ठीक ले पाती और जब डाइट ठीक से नहीं लोगी तो आउटमेटिक शरीर जो हो कमजोर होने लगता है ये उदासी के कुछ पनों से लेकर कुछ महीनों तक या सालों तक रह सकती है और इसकी अवदी महीलाओं के बैभार उनके आस पास के लोगों पर मेर भड़ता है उनके लिए मुश्किलों का दौर शिरू हो जाता है, उनके बैभार में परिवर्तन होता है बहुस सारी महीलाओं के बैभार में ब्रेक अप के बाद काफी परिवर्तन आता है वे अपने दिल तूटने के बाद काफी अचीव बढ़ताओं करती है उन्हें हर समय डर लगता है कि और भी कोई वेक्ति उन्हें दुख नहीं पहुँचा है वो जल्दी फिर कोई रिलेशन्शिप में जाने से उन्हें डर लगता है बहुस सी महीलाओं खुद से प्यार करने की कोशिश करती है बहुत ही मैलाएं पार्टन से इतना प्यार करती है कि उप खुद के लिए अपने मन में प्यार को कुबेट दिये तो ऐसे में खुद को मजबूत बनाने की कुशिश करती है और खुद से प्यार करने का प्रयास करती है तो ये स्ब प्रॉब्लम्स उनके साथ होती है महीलाओं को पुछो से ज़ादा प्रॉब्लम होती है मुश्कीलेंगे को दार शिर हो जाता है उनके लिए क्योंकि उसुस्त्र नहीं लगती है और जिब आप सुस्त्र होगे तो बाहरी दुनिया से एक तरह से महिलाएं अलग हो जाती हैं कुछ समय के लिए इससे उन्हें सब कुछ मुश्किल लंगले रखता है और ये कई मुश्किले एक तरह की हो सकती है जैसे कि इबर महिलाएं कभी अपने प्यार ना करने का फैसला लेती है और कई बार खुद को लोगों से दूर रखती है खास दोर पर मर्दों से तो इस वज़े से महिलाएं खुद को भी नुकसान पहुंचाती है तो आखिर ये सम महिलाओं के मान को इठेस पहुंचाता है ब्रेक अफ के बाद ऐसे हालाथ में महिलाओं को हरी रिष्टा ऐसा ही लगने लगता है उनहीं लगता कि हर्द मर्द ऐसा ही होगा चाहेँ, और वो सच्छ हो या नहीं रिष्टे के खतम हो जाने से प्यार से उनका जो भरुसा है वो बेसिकल्प बुच जाता है बरुसा नहीं रहता उनको दूसरे को लेशन्शिप के टूटें के बाद महिलाओं का बरुसा इस प्रकार टूटता है कि प्यार में पढ़ने से दूर भागती है वे फिर से रिष्टे में नहीं आना चाहती है क्योंकि ब्लेक अप उन्हें बहुत आहत करता है वे दूसरे पर बरुसा करने के बजाए अकेल रहना पसंद करती है जो आदते हैं उनकी आदते हैं बतल जाती है कई बार रिष्टे के कुटे पर मेलाओं खुद को वो बनाने लगती है जो वो असल में नहीं होती है वो फेक जिती है जो वो दिखती है एक्शली में होती नहीं है और जो वो होती है वो असल में दिखती है वो अपने हतीस से बाहर ने करने के लिए मैलाएं खुद को उदासी के दुनिया से दूर रखने के कोशिश करती है और यह सब करके वो अपनी उदासी को खत्म कर अपनी नई जिंदगी की शुवात करने के बारे में सोचती है रिलेशन्शिप के खत्म होने के बाद मैलाओं को यह सारे पड़ाओं से होकर गुजरना पड़ता है जो मैंने आपको बता है भाई जो इस्त्री है वो इश्वर की सबसे कुपसूरत और जटील कृती है तो भाई मैं सबसे आकरण करूँगा अपने एसाये दोस्तों से आकरण करूँगा जो मड़ लोग हैं कि कभी किसी इस्त्री को दुखी नहीं करें क्योंकि उनका दिल तूटना मतलब यू होता है कि समझ लीजिए कि आप भगवान को आहत कर रहे हैं आप भगवान को दुख दे रहे हैं क्योंकि आप तो उस लेशनशिप से उबर जाओगे उस दुख से उबर जाओगे पर महिलाओं को उस दख्ट से उस दुख से उस ले एलेवाट